मुझे लग रहा है इस पॉट में हमें बहुत सारे शकरकंद मिलने वाले हैं। वाह, दिखाई भी देने लग गए कितने सारे शकरकंद। स्वागत है आपका Gardening and Creativity में। देखिए फ्रेंड, ये मेरा एक ड्रम है जिसमें मैंने आम का पेड़ लगाया है। आम होते हैं इसमें काफ़ी सारे, पिक दिखाऊंगी आपको लास्ट ईयर की। तो देखिए उसी की जड़ में जो खाली स्पेस होता है उसमें मैं कुछ ना कुछ सब्जियां लगा देती हूँ और काफ़ी स्पेस है इस ड्रम में, इसीलिए सब्जियां अच्छी भी होती हैं। तो दिखाती हूँ, इस बार मैंने इसमें लगा दिया है शकरकंद। शकरकंद की छोटी-छोटी कटिंग लगाई थी। आप चाहें तो शकरकंद को रूट से भी लगा सकते हैं। जो आप मार्केट से खाने के लिए लाते हैं उसी में से मैंने लगाया था। ये लगा हुआ है इसमें आम का पेड़, इसमें काफ़ी सारे आम लगते हैं। आपको आपके साथ पिक भी शेयर करूंगी। अगर आपको पहले की वीडियो दिखाऊं तो पूरा ड्रम नीचे तक जो है ये आ जाते हैं, इसके बाल की तरह ये दिखाई देते हैं। अब जो है ये है पहले की पिक और ये लगे हुए हैं इसमें आम। तो अब शकरकंद की हार्वेस्टिंग का टाइम हो गया है, इन्हें निकालते हैं। इनमें से देखिए कितने निकलते हैं, मैं भी देखती हूँ और साथ में आप भी देखिए इस ड्रम में से कितने ज़्यादा शकरकंद निकलते हैं। तो देखिए बेल पूरी तरह से सूख चुकी है। ये बस मैंने सेव करने के लिए लगाया है। ये, उम, पर्पल कलर खाली ड्रम रहता था इसीलिए नीचे से यूज कर लिया। तो हो गया आम के आम, गुठलियों के दाम। ऊपर हमें आम मिलते हैं, नीचे से रूट से मैं मुझे मिलते हैं शकरकंद। हमेशा मैं इसके नीचे से इसी तरह के प्लांट को लगा, जब पॉट खाली खाली सा नज़र आता है तो उसमें कोई सब्जी मैं लगा देती हूँ। इस बार मैंने इसमें शकरकंद लगा दिया है, तो मुझे लग रहा है इसमें बहुत सारे शकरकंद लगेंगे। देखते हैं कितने निकलते हैं। तो सबसे पहले मैं सारी सूखी हुई बेल को काट लेती हूँ, ऊपर से पूरे निकाल देते हैं और इसे मैं अलग रखती हूँ। इसे मैं दूसरे पॉट में लगाऊंगी। तो कैंची की मदद से मैं इसे काट ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो इन कटी हुई ब्रांचेज को लगा भी सकते हैं, ये इजीली लग जाता है। और जो इसे रूट से भी लगा सकते हैं आप, स्टेम से भी। मैंने स्टेम से ही लगाया है और इसमें छोटी-छोटी रूट बच जाती हैं, उससे भी एक पौधा हमारा निकल आता है। बहुत आसान है शकरकंद को घर पे लगाना। आप छोटी कटिंग कहीं से मिलती है उससे लगा लीजिए, या फिर जब शकरकंद खाने के लिए लाते हैं एक शकरकंद को आप मिट्टी के अंदर लगा दीजिए, उससे कुछ ही दिनों में नए पौधे निकलने लग जाते हैं। तो देखिए नीचे से रूट तो इसकी दिखाई देने लग गई, लगता है बहुत सारे शकरकंद निकलने वाले हैं इसमें से।
वाह, काफ़ी सारे दिखाई देने लग गए हैं। लास्ट ईयर मैंने निकाले नहीं थे, उसकी वजह से भी ये बहुत ज़्यादा ही हो गए हैं। जितनी मुझे उम्मीद थी उससे कई ज़्यादा शकरकंदे हमें मिलने वाली यहाँ से, क्योंकि इसमें इन, इस ड्रम में इनको स्पेस काफ़ी मिल गया है फैलने के, तो इसीलिए ये जड़ें इतनी बड़ी बड़ी हो गई हैं। लास्ट तक बने रहिए, लास्ट में बताऊंगी मैंने इन्हें कैसे लगाया था। पहले मैं सभी जड़ों के नीचे से मिट्टी साइड कर लेती हूँ। देखिए नीचे से भी और दिखाई दे रहे हैं इधर। इसमें एक नहीं कई सारे पौधे थे शकरकंद के, इसीलिए इतनी सारी ज, इसीलिए इतने सारे शकरकंद यहाँ से मिल रहे हैं। और देखिए टूट भी गया है जड़ यहाँ पे। और ये पिछले साल की होगी शायद, मैंने लास्ट ईयर भी इनमें से निकाला नहीं था, तो ये बहुत मोटी मोटी हो गई हैं। ज़्यादा दिनों तक रखने से ये शकरकंद ख़राब होने लग जाती है, तो मैंने लापरवाही से लास्ट ईयर निकाले नहीं थे, तो कई सारी रूट इसकी काफ़ी हार्ड भी हो गई हैं। तो देखिए एक और निकल गई, ये देखिए दो और निकल गई हैं। इस तरह की शकरकंद खाने में बड़ी टेस्टी होती हैं, जो ये रेड कलर की हैं। छोटी हों और रेड हों तो टेस्टी होती हैं, बड़े वाली जड़ें जो होती हैं इतनी अच्छी नहीं होती खाने में। बड़ी वाली जो शकरकंद दिखाई दे रही है उनका टेस्ट इतना अच्छा नहीं होता है, छोटी वाली ज़्यादा टेस्टी होती है। देखिए एक रेड सा और दिखाई दे रहा है, लगता है ये बहुत टेस्टी होगा बनाने में, क्योंकि इसका कलर बहुत अच्छा है जिस तरह से शकरकंद का आता है। छोटे छोटे शकरकंद अच्छे होते हैं खाने में। तो देखिए कितने सारे निकल गए। अब अभी भी इसमें बहुत सारे शकरकंद बचे हुए हैं। देखिए कितना बड़ा है ये, ये नीचे से टूट भी गया है और मुझे विश्वास भी नहीं हो रहा इतने बड़े भी शकरकंद होते हैं। एक बास्केट हमारी भर चुकी है, अभी भी इसमें बहुत सारे शकरकंद बचे हुए हैं। तो देखिए इतने छोटे छोटे टुकड़ों को भी आप लगा सकते हैं। जल्दी जल्दी मैं इन सभी को निकालने के बाद दिखाती हूँ आपको कितने सारे शकरकंद हमारे निकल गए हैं। तो काफ़ी मेहनत के बाद सभी शकरकंद मैंने निकाल दी हैं। देखिए मैंने इनकी सफाई भी कर ली है। अब मैं नीचे ले जाके इन्हें धोऊंगी। देखिए इतने सारे शकरकंद हमारे एक ही पॉट से निकल गए हैं। आशा करती हूँ आज की हार्वेस्टिंग आपको अच्छी लगी होगी। तो देखिए मैंने शकरकंद को कैसे लगाया था, मैंने इसे लगाया था कटिंग से। आप चाहें तो रूट से भी इसे लगा सकते हैं। कभी-कभी मैं रूट से भी लगा लेती हूँ। तो इसकी सॉइल के लिए आपको रेतीली मिट्टी चाहिए। धूप में इसे लगाना है आपने। अगर रूट ना भी मिले, इसकी वाइन जो है बहुत खूबसूरत लगती है। जैसे ही उसमें रूट बनने लगती हैं उसमें आप मिट्टी चढ़ाते रहिए। मैंने अपने शकरकंद की बेल में सिर्फ गोबर की खाद डाली थी, कुछ सूखी पत्तियों वाली खाद जो जो मैंने खुद से बनाई थी वही डाली थी और उसका रिजल्ट आपके सामने है। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आज जो नए व्यूवर मेरे चैनल में है, अगर आपको Gardening अच्छी लगती है और डीआईवाई से रिलेटेड वीडियो आप देखना पसंद करते हैं, मेरे चैनल में इसी तरह की वीडियो आती हैं, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लीजिएगा।
मिलती हूँ एक नए वीडियो में। Bye bye, happy gardening.